नमस्कार दोस्तों, गोदी मीडिया के झूठ और प्रपंच से अब तक देश के लोग परेशान थे। गोदी मीडिया के झूठ और सच में अंतर अब तक देश के लोग नहीं कर पा रहे थे। 140 करोड़ देश की जनता यह अंतर नहीं कर पा रही थी कि गोदी मीडिया का कौन सा सच सच है, कौन सा झूठ झूठ है। और अब भारत देश की सेना ने, भारतीय देश की सेना ने भी एक चिट्ठी लिख दी है। चिट्ठी लिखकर भारत देश की सेना ने कहा है कि गोदी मीडिया ने या भारत देश के इस अखबार ने, दैनिक जागरण ने, जो कि सत्ता की गोद में बैठा हुआ है, जो कि सरकार समर्थित है, इस अखबार ने जो लिखा है, जो सेना के बारे में छापा है, वो बिल्कुल गलत है, बेसलेस है, फर्जी है, झूठ है, प्रपंच है। इस अखबार ने क्या छापा? इस अखबार ने छापा भारत ने पाकिस्तान पर फिर की सर्जिकल स्ट्राइक, और ऐसा छापते हुए पूरी डिटेल में लिखा है। ये देखिए, भारत ने पाकिस्तान पर फिर की सर्जिकल स्ट्राइक, ना तो कहीं पर विस्मयादिबोधक है, ना तो क्वेश्चन मार्क है, ना तो इसने दोस्तों कहीं पर सूत्र लिखा है, ना तो इसमें कहीं खबर लिखा है कि ऐसी खबर आई है, कुछ भी नहीं लिखा है। पत्रकारिता का जो एथिक्स होता है इसमें कुछ नहीं है, लेकिन ये खबर पूरी तरीके से असत्य है, झूठ है और फरेब है। इस पर भारत देश की सेना ने एक चिट्ठी जारी की है। चिट्ठी जारी करके कहा है कि ये खबर बिल्कुल तथ्यहीन है, बेसलेस है, असत्य है, झूठ है, प्रपंच है, प्रोपेगेंडा है, इसके अलावा कुछ नहीं है। ये अखबार देखिए क्या कहता है। कहता है राजौरी पुंछ में एलओसी से ढाई किलोमीटर अंदर जाकर आतंकियों के चार लैंडिंग पैड किए तबाह, सात से आठ आतंकी ढेर। दोस्तों कहां पर आतंकी ढेर हुए? सेना कहती है कहीं आतंकी ढेर नहीं किए गए हैं, इस तरीके की कोई एक्सरसाइज नहीं की गई है। अब इसको किसने बताया कि सात से आठ आतंकी भी ढेर हुए हैं, चार लॉन्चिंग पैड तबाह किए गए हैं। गुलाम जम्मू kashmir के कोटली क्षेत्र में आतंकियों के शिविरों पर बड़ी कार्रवाई की है, इसको यह भी मालूम है। इसको यह भी मालूम है कि बारह से पंद्रह कमांडो ने शनिवार रात पैदल सीमा पार की और सभी जवान सकुशल वापस लौट आए। इसको सब मालूम है, इसको भीतर तक जानकारी मालूम है, लेकिन सेना को नहीं मालूम है। दोस्तों जानते हैं ये सब अखबार, या फिर ये हो सकता है कि ये जो खबर इस प्रोपेगेंडा अखबार ने, इस दैनिक जागरण ने जो झूठ छापा है, हो सकता है ये छापने की टाइमिंग कुछ और हो, हो सकता है कभी और छापने के लिए बताया गया हो कि एक साथ ये छाप दीजिएगा और इसने गलती से पहले छाप दी, कुछ भी हो सकता है दोस्तों। इस अखबार ने ये खबर छापी, पूरा पहला पन्ना इस फर्जी खबर के ऊपर कुर्बान किया। किससे पूछा इसने? टेंट भी बनाए कि इतने टेंटों पर इधर से गोली चला रही है, इधर से सेना गोली चला रही है, यहाँ सेना मार रही है, सेना के जवान यहाँ मार रहे हैं, और इसमें सात आठ जो है आतंकी मारे गए हैं और ये बारह से पंद्रह जवान जो है इधर आए थे और ढाई किलोमीटर, ढाई किलोमीटर पैदल गए और पैदल जाकर मारकर वापस आ गए। अब इतनी डिटेल में जब कोई अखबार झूठ बोल रहा है, चार लॉन्चिंग पैड बता रहा है ये अखबार, सात से आठ आतंकी बता रहा है कि मारे गए हैं, ढाई किलोमीटर भीतर ये बोल रहा है कि आतंकियों को मारकर भारतीय सेना आई है, इतने आंकड़े दे रहा है, तो कोई भी पाठक, कोई भी दर्शक ये मान लेगा कि इतने सारे आंकड़े तो बेसलेस नहीं हो सकते, इतना तो झूठ कोई भी अखबार नहीं बोल सकता। लेकिन दोस्तों ये कोरा झूठ है, फर्जी है, और ये अखबार जो आपके सामने है ये टोटल फर्जी और झूठी खबर इस अखबार ने छापी है। अब देखिए सेना को क्या लिखना पड़ गया। देश के इतिहास में दोस्तों ये पहली बार है, ये इसी खबर को, ये एक पोस्टर लगा हुआ है, इसी खबर को भारत की पत्रकार pragya mishra ने डिटेल में किया है। ये इनके चैनल प्रज्ञा के पन्ना पर जाकर आप देख सकते हैं। अब इसी खबर पर ये सेना की तरफ से, ये जो है सेना की तरफ से ये चिट्ठी आई है। सेना की तरफ से इस चिट्ठी में लिखा गया है, डियर सर, Dainik जागरण के लिए लिखा गया है, बड़ा बड़ा ऊपर लिखा हुआ है दैनिक ऑन Dainik Jagran, जागरण 2023 22 अगस्त के लिए ये लिखा गया है। लिखा गया है, please refer to the news report, Bharat ने पाकिस्तान पर फिर की surgical strike published in a multiple editions of Dainik Jagran on 22 August 2023 on page number one, screenshot the news is attached. ये वो news है जो अभी हमने आपको दिखाई है Dainik Jagran की। ये सेना चिट्ठी जारी करके कह रही है कि ये खबर फर्जी है, बेसलेस है। Indian army strongly strong strongly refuse the above story published in your newspaper and also posted on a digital platform because the aspect of, of covered in the news are incorrect and baseless. ये सेना कह रही है दोस्तों, सेना लिख कर दे रही है कि भैया तुम जो छाप रहे हो, भैया प्रिय प्रभु गोदी मीडिया जो छाप रहे हो वो गलत छाप रहे हो, फर्जी छाप रहे हो, बेसलेस छाप रहे हो, किससे पूछकर छाप रहे हो? क्या दोस्तों इस अखबार की कोई जिम्मेदारी नहीं है? इसके पास खबर कहाँ से आई, किस रिपोर्टर ने भेजी, क्या उसको उसके तथ्य जांचने की कोई जिम्मेदारी इस अखबार की नहीं है? क्या ये अखबार अब कल बड़े पहले पन्ने पर, पूरे पन्ने पर ये माफ़ीनामा छापेगा कि हमसे गलती हुई है, हमसे भूल हुई है, हमने फर्जी खबर दिखाई है, हमने फर्जी खबर छापी है? दोस्तों ये लोग करते ये, ये इसलिए हैं, नंबर बढ़ाने के लिए करते हैं, क्योंकि इस सरकार में कौन कितना गोदी हो सकता है, कौन कितना बड़ा गोदी गोद में बैठ सकता है, पहले उछल कर बैठ सकता है, पहले कूद कर बैठ सकता है, इसका कंपटीशन चल रहा है। और जैसे ही अखबार में सवेरे सवेरे ये खबर छपी और ये खबर लोगों ने पढ़ी। जिन लोगों के घर पे दोस्तों ये अखबार गया है, अभी तो आप डिजिटल माध्यम पर हैं, मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, हम लोग बताने के लिए हैं, सच और झूठ में अंतर करने के लिए हैं, लेकिन जो भी लोग इस अखबार को, दोस्तों आप सोचिएगा, जो भी लोग ये अखबार सवेरे पढ़ा है जिन लोगों ने, उन लोगों के मस्तिष्क में, दिमाग में क्या होगा कि भारतीय सेना ने एक और सर्जिकल स्ट्राइक कर दी। वाह क्या बात है, क्या बात है। कौन करवा रहा है? करवा रही है भारत की सरकार, बीजेपी सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार। वाह, आज से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ कि सर्जिकल स्ट्राइकें ऐसी होती हों, लेकिन ये खबर झूठ है, फर्जी है। जितने लोगों को इस अखबार ने कन्विंस किया, कितने लोगों को इस अखबार ने बताया कि जो हुआ ही नहीं, उसको बताकर किसके नज़र में नंबर बढ़ा रहे हैं ये लोग और किसके लिए काम कर रहे हैं, आप बखूबी समझ चुके होंगे। सवेरे सवेरे ही सेना की तरफ से खंडन व्हाट्सएप पर पत्रकारों के आ गया था, क्योंकि सवेरे सवेरे पूरा भारत का मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया सब ये जानना चाह रहा था कि इस अखबार ने ऐसा छापा है तो कहाँ पर हुई है सर्जिकल स्ट्राइक, कैसे हुई है, हम लोगों को कैसे नहीं पता चली। सब लोग लग गए अपना मैसेज करने के लिए। लेकिन जो पीआरओ हैं जम्मू के, उनका, उनकी तरफ से ये व्हाट्सएप आया, a news has been published with respect to surgic with respect to surgical strike, I would like to inform you that no such operation has been carried out in a Rajouri Poonch and infiltration bid was foiled yesterday for which press release has been given. मतलब इनका कहना है कि इस तरीके की कोई सर्जिकल स्ट्राइक नहीं हुई है, जो एक घटना हुई थी उसके बारे में उसकी प्रेस रिलीज जारी कर दी गई थी। और ये जो दैनिक जागरण ने छापा है ये बिल्कुल भी सही नहीं है। सवेरे सवेरे इन्होंने व्हाट्सएप के जरिए ये बता दिया था और फिर एक चिट्ठी जारी की है इसके बारे में सेना ने, ये चिट्ठी आई है, पूरा उन्होंने लिख कर दिया है। और ये फिर पीआईबी की तरफ से, पीआईबी की तरफ से ये दावा चेक किया गया, जिसमें लिखा गया है कि ये दावा गलत है। पीआईबी, pib fact chect लिखता है कि दैनिक जागरण द्वारा दावा किया गया है कि भारत ने पाकिस्तान पर फिर से सर्जिकल स्ट्राइक की, यह दावा गलत है। 21 अगस्त को जनरल एरिया हमीरपुर में घुसपैठ की कोशिश को सेना द्वारा नाकाम किया गया था, जिसका विवरण पीआरओ डिफेंस जम्मू ने मीडिया के साथ साझा किया था। ये पीआईबी लिखता है। लेकिन दोस्तों, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद खबरों में गोद में बैठने के चक्कर में, झूठ फैलाने के चक्कर में ये अखबार और इस जैसे गोदी मीडिया दिन रात लगे हुए हैं। इसलिए आप होशियार रहिए और अपने दिमाग से काम लीजिए, अपने विवेक से काम लीजिए, खुद समझिए, देखिए, मिलाइए, सोशल मीडिया से मिलाइए। जिन चैनल्स के ऊपर आपको भरोसा है कि ये चैनल सच दिखाते हैं, सच दिखा सकते हैं, उनसे खबर को मैच करिए, क्योंकि आज का जो समय है वो बरगलाने का समय है, आपको भ्रमित करने का समय है, आपको एक पार्टी का वोटर बना देने बना देने के लिए गोदी मीडिया तुला हुआ है। और गोदी मीडिया में ये होड़ मची हुई है कि कौन सबसे ज़्यादा सबसे पहले गोद में उचक कर बैठेगा, और उसी का ये सब जो आपके सामने है, जो झूठ प्रपंच चल रहा है, ये सब उसी का एक रूप है। तो दोस्तों होशियार रहिए, गोदी मीडिया से होशियार रहिए और खबरों को, खबरों का मिलान और मैच सोशल मीडिया से ज़रूर करिए, ulta chasma uc से ज़रूर करिए, प्रज्ञा के पन्ना से ज़रूर करिए। दोस्तों ये वीडियो आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और Facebook के पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करिए। ऐसी ही सच्ची खबरों के साथ हम आपके सामने आते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।